सबसे पहले हम अविनंदन करते हैं उस सेर का जिसे उने चेलेंज करके 4000 किलोमिटर यात्रा निकाली और उस पूरे देश में उस केंदर की गमंडी सरकार को बता दिया कि देश के लोगों के मुद्दों को समझना पड़ेगा देश के लोगों के आवाज को सुनना पड़ेगा हमारे नेतर राहूल गांदी जी फिर दहाड करके हमारे आदिवाशियों भाईयों को साथ ले करके इस देश में जो एंकारी सरकार है उसका गमंड चूर करने का आगाज आज राजस्तान की इन मांगड की पवित्र स्वतंतरता सेलानियों की धरती से करने जा रहे हैं मैं एक बात निवेधन करना चाहता हूँ आज हमारा इस बात का भी सोबा गया है कि आदिवासी भाई और बैनों के लिए जो अत्याचार हो रे हैं जो ब्लातकार की गटना हैं हमारी आदिवासी मा बेटी बैनों के साथ में मनिपूर में हो रही हैं उसके लिए राहूल गा का मिटा के रहेंगे आज इस पामन धर्ती से हम संकल्ब लेने वाले हैं कि जिस प्रकार से हमारी नेता इंद्रा गांधी जी ने गरीबी मिटाओं का नारा दिया था हमारी लोग पर ये सरकार ने मुख्यमंतरिया सो गेलोजी के नेत्रितों में महेंगाई गठाओं का काम मेनाओं को ख्याल रखा केवल एंकार में डूपे हुए हैं इसलिए मैं राहूल जी आप से आगए पावन दिवस के ऊपर आपका दिवासी भाईयों के बीच में स्वागत तो है ही है लेकिन राजस्तान की पावन मानगड़ की दर्ती से आपका जो आउवान होगा यहां से हम सब संकल्प ले करके जाएंगे 2023 में पुने कॉंग्रेस की सरकार बनाएंगे और 2024 में उसके अंदर की गमंडिस सरकार को मुतोर जबाब देंगे और सत्ता से हटा के रहेंगे इनी सब्दों के साथ आपका पुने बहुत-बहुत हार्दिक श्वागत अविनंदन हम चाहते ह कि हम राहूल जी को सुनें इसले मैं जड़ा नहीं करके इतना कहना चाहता हूं सत्ता और संक्टन समनने के साथ इना दिवासि भाइयों के साथ में मिल करके हम लोग राजस्तान में पुने बहुत-बहुत के साथ आप सब का बहुत-बहुत-धन्यवाद समानी तुमंच में पदारे वे नेताओं का भी स्वागत अभिनंदन आप सब पदारे और मेरे आदिवासी भाईयों का भी बहुत बहुत अभार कि आप सुबहे 6-7 बजे आकर के यहां बैठ के थे राउल जी 25 किलो मेटर तक लाइन लगी है पैदल देख लीजिए रोड पे एक इंच भी जगम जय हिन जय भारत जय कॉंग्रेस